So traders, date आज 14 सितंबर 2022, टाइम हो रहा है 6:38, मार्केट क्लोज हो चुका है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक तो हमारी फाइनल पोजीशन जो भी रही है और साथ ही साथ में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे चार्ट का एनालिसिस। ओके, तो सबसे पहले देख लें दोस्तों आज हम लोगों ने कितना फंड यूज किया। हम लोगों ने यहाँ फंड यूज किया यहाँ पर 61.58 यानी कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हम लोगों ने यहाँ पर यूज किया है 62,000 के आसपास। ओके, और हम लोगों ने यहाँ कितनी पोजीशन रही है आज की, हम लोगों की जो पोजीशन रही है वो रही है यहाँ पर 4,941 रुपीज़। ओके, अगर हम कैलकुलेशन करके देखते हैं तो 62,000 के हिसाब से हमने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहाँ से ऑलमोस्ट 8% के आसपास आज हमने यहाँ पर रिटर्न लिया हुआ as an intraday trading. Okay, तो ये तो हो गया हम लोगों की फाइनल पोजीशन। एंड आज मार्केट ने फुल डे क्या किया, आते हम चार्ट पर, चार्ट का एनालिसिस करते हैं। ओके, तो अगर हम यहाँ BankNifty को देखते हैं, ओके, थोड़ा बड़े टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं। मार्केट ने ओपनिंग ओपनिंग के बाद में देखिए यहाँ से अच्छी खासी यहाँ पर ग्रीन कैंडल बनी हुई थी बैक टू बैक 15 मिनट की। देन इस लेवल के आसपास से मार्केट ने थोड़ा यहाँ पर रिजेक्शन फेस किया। देन अगेन यहाँ पर अच्छी खासी रैली करते हुए मार्केट ने आज एक न्यू हाई लगाया है कल से ऊपर। ओके, अभी इसका जो लाइफ टाइम हाई है उसको अभी अचीव करना थोड़ा बाकी है। ऑलमोस्ट वहां से ऑलमोस्ट 200 पॉइंट के आसपास अभी भी वो रैली करना बाकी है। ओके, तो क्या किया था आज मॉर्निंग में मैंने आप लोगों के साथ में एक मार्केट एनालिसिस वीडियो शेयर किया था, उसमें मैंने आप लोगों को क्लियरली कहा था कि मार्केट गैप डाउन ओपनिंग हो रहा है तो कहाँ हमें बाय करना और कहाँ हमें सेल करना। तो देखिए दोस्तों, मैंने मॉर्निंग में आप लोगों के साथ में एक लेवल दिया था कि 280 के लेवल के आसपास मार्केट खुलेगा। ओके, 250 और 300 के बीच के एक लेवल दिया था मैंने आपको। तो मार्केट ने एग्जैक्ट यहाँ से ओपनिंग भी उसी लेवल के आसपास यहाँ पर दी हुई थी। ओके, और साथ के साथ में मैंने कहा था हम लोगों को बाइंग साइड का सेटअप फाइंड आउट करना अगर गैप डाउन खुलता है तो कैसे हम यहाँ से बॉटम टू कल के हाई का फिबो लगा करके देखते हैं। ओके, तो ये देखिए मार्केट ने कल के हाई के फिबो के हिसाब से मैंने आपको लेवल दिया था कि 38.2% के लेवल के आसपास हम लोगों को एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पर एक ये सपोर्ट भी है और साथ ही साथ में फिबो का ये सपोर्ट लेवल भी बैठ रहा है। तो मार्केट ने ओपनिंग दिखाई, मार्केट थोड़ा डाउन आया, कहाँ तक आया, एग्जैक्ट 38.2% के लेवल के आसपास मार्केट डाउन साइड में आया। देन यहाँ से अगेन रिकवरी हमें देखने को मिली और मार्केट ने यहाँ से अपसाइड में जाते हुए देखने को मिला। ओके, जिस किसी ने मार्केट एनालिसिस वीडियो मेरा वॉच किया होगा उसने इस अपॉर्चुनिटी को यहाँ से ग्रैब करने की कोशिश की होगी। ओके, मैंने खुद ने यहाँ पर इसको जैसे इस लेवल के आसपास आया था, मैंने खुद ने यहाँ पर एक पुट ऑप्शन को यहाँ पर सेल करके रखा था और उसमें मैंने आराम से चौदह सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट लिया होता। देन सेम एग्जैक्टली यहाँ पर Nifty में भी मार्केट ने ऐसा ही किया। ओके, अगर हम देखते हैं Nifty को तो ये देखिए यहाँ पर जब हम मैंने यहाँ पर आप लोगों को मार्केट एनालिसिस वीडियो में बताया था कि हम लोगों को कहाँ बाय करना है, सिंपल ये जो येलो कलर का जोन है उस एनालिसिस के वीडियो के हिसाब से यहाँ पर मैंने बनाया हुआ था कि मार्केट में हमें 50% एंड 38.2% के सपोर्ट के आसपास से मार्केट सपोर्ट ले सकता है। तो ये देखिए एग्जैक्टली मार्केट ने कहाँ से 50 यहाँ पर।
ये सॉरी यहाँ से ये कल का हाई यहाँ पर। ओके, तो देखिए 50 परसेंट के लेवल के आसपास से मार्केट ने सपोर्ट लिया और एग्जैक्टली इसी लेवल से सपोर्ट लेते हैं यहाँ पर Nifty भी अपसाइड में आया हुआ था। ओके, तो दोनों ही लेवल पर मार्केट ने ओपनिंग के हिसाब से सपोर्ट जहाँ से लिया था वो हमारे एनालिसिस के हिसाब से यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ था, जो हम लोगों ने ऑलरेडी यहाँ पर होमवर्क किया था उस हिसाब से। ओके, then उसके बाद में मैंने ये कहा था कि हम लोगों को शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी कहाँ दिखनी है, तो बाइंग साइड का होता सिंपल, हम क्या करेंगे, जहाँ मार कल के हाई से लेकर के आज मार्केट जहाँ लो बनाएगा वहाँ का फिबो लगा करके देखेंगे। एग्जैक्टली मार्केट ने वही किया और ये देखिए यहाँ पर 38.2 एंड 50 परसेंट के लेवल को मैंने यहाँ मार्क किया था कि इस लेवल के आसपास से हम शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। मार्केट ने देखिए यहाँ पर 50 परसेंट के लेवल के आसपास से रिजेक्शन फेस किया और यहाँ पर कहीं ना कहीं प्रीवियस हिस्ट्री के हिसाब से भी यहाँ पर एक रेजिस्टेंस जोन बैठ रहा था मार्केट का, यहाँ पर कंसोलिडेशन दिखाया था तो और कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस के जैसे एक्ट कर सकता था फर्स्ट अटेम्प्ट के हिसाब से। तो ये भी मैंने आप लोगों को इस वीडियो में क्लियरली कहा था कि यहाँ से रिजेक्शन फेस करता था हम शॉर्ट कर सकते हैं आराम से यहाँ से 40 से 50 पॉइंट के आसपास। अगर हम यहाँ देखते हैं तो मार्केट ने देखिए यहाँ से रिजेक्शन के बाद में ये देखिए ऑलमोस्ट यहाँ से 60 पॉइंट की रैली की थी डाउन साइड में। ओके, तो ये हो गया हमारा हमारे होमवर्क के हिसाब से मार्केट का मोमेंटम। ओके, then उसके बाद में यहाँ पर मैंने आप लोगों को एक चीज़ और क्लियरली कही हुई थी कि मार्केट एनालिसिस वीडियो में अगर ये जोन टूटता है अपसाइड में, इसका ब्रेकआउट मिलता है तो हमें सिर्फ यहाँ से बाइंग साइड के लिए प्लान कर सकते हैं। अगर हम फुल डे यहाँ कहीं भी ट्रेड नहीं करते हैं तो एटलीस्ट हमें इस लेवल का ब्रेक होने का वेट करना होगा, then हम यहाँ से बाइंग साइड के लिए प्लान कर सकते हैं। ये देखिए मार्केट ने एग्जैक्टली वैसा ही किया, इसको ब्रेक करने के बाद में मार्केट ने अच्छी खासी अपरेली हमें देखने को मिली। कल की क्लोजिंग से ऊपर कल के हाई को यहाँ पर इसने यहाँ पर रिटेस्ट किया हुआ था, जो कल का हाई लगा था प्रीवियस डे का। ओके, then उसके बाद में एंड ऑफ the day पे इसमें यहाँ पर अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। ओके, तो कल के लिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या क्या हो जाएंगे। एक्चुअल एक्चुअल में जो मार्केट एनालिसिस वीडियो है वो मैं मॉर्निंग में आप लोगों के साथ में जो रिसेंट डेटा आएंगे ग्लोबल मार्केट के उस हिसाब से मैं आप लोगों के साथ में मॉर्निंग में अपडेट करूंगा। बट फिलहाल जो मार्केट ने किया है क्या सिनेरियो हो सकता है हम वो देख लेते हैं। बात करते हैं BankNifty की। तो देखिए दोस्तों BankNifty अपने almost high life time high के आसपास आया हुआ था, वहीं से रिजेक्शन लिया, यानी ऑलमोस्ट 200 पॉइंट के आसपास इसका लाइफ टाइम हाई और टच होना बाकी है। ओके, तो उससे पहले मार्केट ने यहाँ पर क्या किया हुआ है हम देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर कहीं ना कहीं यहाँ पर ये लेफ्ट शोल्डर, यह हेड और कहीं ना कहीं यहाँ पर अब यहाँ से लेफ्ट शोल्डर बनाते हुए मार्केट जो है डाउन साइड में आ सकता है। कब? ये जो मैंने यहाँ पर दो रेड लाइन डिनोट की हुई है, ये मार्केट का प्रीवियस हिस्ट्री के हिसाब से कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस जोन था। अब मार्केट ने इसको ब्रेक किया, रिटेस्ट किया, अगेन यहाँ से अब गया, अगेन यहाँ इसी लेवल के आसपास आकर के सपोर्ट लेते हुए क्लोजिंग दिखा रहा है। ओके, तो कल हम शॉर्ट कैसे करेंगे, बाई कैसे करेंगे? सिंपल, अगर मार्केट कल फ्लैट ओपन होता है और यहाँ से डाउन साइड में आता है तो हम शॉर्टिंग के लिए प्लान करेंगे। अगर यहाँ से फ्लैट ओपन लेकर के सपोर्ट लेकर के यहाँ से ब्रेकआउट देते हुए अप साइड में जाता है तो हम बाइंग साइड के लिए प्लान करेंगे। ओके, तो ये सारी चीजें ब्रीफली मैं कल मॉर्निंग में मार्केट एनालिसिस वीडियो में आप लोगों के साथ में डिस्कस करूंगा।
आज के वीडियो में मैं सिर्फ फिलहाल यही बता रहा हूँ कि अभी मार्केट ने क्लोजिंग के टाइम पे क्या-क्या किया हुआ है। ओके दोस्तों, आज के ट्रेडिंग सेशन में हम लोगों ने बुक किया है एक अच्छा टारगेट। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you दोस्तों।